नमस्कार दोस्तों, हमारी चर्चा वर्ष 2021 के वर्षफल पर चल रही है। हम तुला लगन वालों तक की चर्चा कर चुके हैं। आज हम यहाँ पर Vrishchik लग्न वालों के बारे में बात करेंगे और यह जानेंगे कि Vrishchik लग्न वालों के लिए यह आने वाला साल कैसा रहने वाला है और ग्रहों की स्थिति के अनुसार उनकी कुंडली में कौन-कौन से शुभ योग व राजयोग बन रहे हैं। दोस्तों, वर्ष की ग्रहों की स्थिति जानने के लिए मुख्यतः हम शनि, गुरु व राहु केतु की स्थिति का अध्ययन करते हैं, क्योंकि यही चार ग्रह ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा समय तक किसी भी कुंडली में बने रहते हैं और अपना प्रभाव देते हैं। बाकी के ग्रह लगभग एक महीने में अपनी राशि चेंज कर लेते हैं और उनका प्रभाव भी चेंज हो जाता है, इसलिए उनकी स्थिति का अध्ययन मासिक rashifal में किया जा सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम शनि की स्थिति के अनुसार इस वर्ष की स्थिति को समझते हैं। Vrishchik लग्न वालों की कुंडली में शनि तीसरे व चौथे भाव के स्वामी हैं, अर्थात आपके पराक्रम व सारे सुखों का जिम्मा शनि के पास है। माता का सुख भी चतुर्थ भाव ही दर्शाता है। शनि स्वयं अपनी राशि में आपकी कुंडली में पराक्रम भाव यानी तीसरे भाव में स्थित रहेंगे। आपकी जन्म कुंडली में यदि ग्रहों की स्थिति अच्छी है तो गोचर में उनके बहुत अच्छे परिणाम मिलते हैं, किंतु यदि जन्म कुंडली में ही ग्रहों की स्थिति अच्छी नहीं है तो जातक सुखों के लिए भागता ही रहता है और परिणाम बहुत ही कम प्राप्त होता है। वर्ष 2021 में शनि की स्थिति के अनुसार शनि आपके पराक्रम भाव में रहेंगे। यहाँ से शनि की तीसरी दृष्टि संतान भाव पर, सातवीं दृष्टि भाग्य भाव पर और दसवीं दृष्टि बारहवें भाव पर होगी। इस समय में आप अपने अंदर कुछ जोश महसूस करेंगे। आपकी मानसिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आप अपने अंदर की कलात्मकता को बाहर लाने के लिए भी बहुत प्रयास करेंगे। आप इस समय में अपनी कल्पनाओं की दुनिया से निकलकर बाहर आएंगे और वास्तविकता को भी समझेंगे। आपका अफेयर यदि कहीं चल रहा है तो वह आप स्वयं ही ख़त्म कर देंगे और अपनी मैरिज के बारे में सोचेंगे। आपकी एजुकेशन अच्छी रहेगी, उसमें आ रही रुकावटें खत्म हो जाएंगी। आपका रिजल्ट भी ओवरऑल अच्छा ही रहेगा। बच्चों के लिए इस समय में यदि प्लानिंग कर रहे हैं तो उसमें थोड़ी देरी हो सकती है। शेयर्स के प्रॉफिट में भी कुछ कमी आ सकती है। शनि की सातवीं दृष्टि भाग्य भाव पर रहेगी, जिससे पिता के सहयोग की भी कुछ कमी रह सकती है। विदेश यात्रा हो पाना संभव है, जिससे आपको अच्छा खासा लाभ भी हो सकता है। अपने पिता से विचारों का तालमेल बनाए रखें। जो लोग जॉब में हैं उनकी प्रमोशन के भी योग बनेंगे, जिससे आपकी मेहनत भी कुछ बढ़ जाएगी। शनि आपको बनावटीपन की दुनिया से बाहर लाएंगे और हकीकत में जीना सिखाएंगे। अब बात करते हैं गुरु के गोचर के बारे में। गुरु का गोचर वर्ष की शुरुआत में आपके तीसरे भाव यानी पराक्रम भाव में शनि के साथ मकर राशि में रहेगा।
शनि के साथ होने के कारण गुरु का नीच भंग भी होगा, जो कि एक राजयोग होता है। इसके आपको बहुत ही शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। आपको अपने भाई बहनों का भी सहयोग प्राप्त होगा। आपकी छोटी यात्राएं भी होती रहेंगी। गुरु की पंचम दृष्टि सप्तम भाव पर होने से आपके विवाह के भी योग बनेंगे। आप यदि शादीशुदा हैं तो आपके जीवन साथी से आपके अच्छे संबंध रहेंगे। आप कहीं घूमने के लिए भी जा सकते हैं। आपका विदेश का भी कोई प्रोग्राम बन सकता है। गुरु की सातवीं दृष्टि भाग्य भाव पर होगी, जिससे आपकी हायर एजुकेशन के भी योग बनेंगे। आपके पिता आपको पूरा सहयोग देंगे। आपकी कई धार्मिक यात्राएं होना भी संभव है। गुरु की नौवीं दृष्टि ग्यारहवें भाव पर होगी, जिससे आपको बड़े भाई बहनों का भी सहयोग प्राप्त होगा और आपके लाभ के भी योग बनेंगे। 6 अप्रैल को गुरु मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में आपके चतुर्थ भाव में आ जाएंगे और 14 सितंबर तक यहीं पर रहेंगे। यहाँ से गुरु की दृष्टि आपके अष्टम भाव पर, दशम भाव पर और बारहवें भाव पर होगी और 14 सितंबर को गुरु वक्री होकर वापस मकर राशि में अपनी पहली अवस्था में आ जाएंगे और अपने शुभ फल देने आरंभ कर देंगे। और यहाँ पर गुरु 20 नवंबर तक रहेंगे। 20 नवंबर को गुरु दोबारा से कुंभ राशि में आ जाएंगे और यहीं पर फिर लंबे समय तक रहेंगे। आइए अब जानते हैं कि राहु का पूरे वर्ष हमें कैसा फल प्राप्त होने वाला है। राहु का गोचर 23 सितंबर 2020 से आपके सप्तम भाव में चल रहा है। वर्ष 2021 में भी पूरे वर्ष राहु आपके सप्तम भाव में ही रहेंगे। राहु कोई भी कार्य अचानक से करते हैं, इसलिए सप्तम भाव का राहु जातक का विवाह अचानक से करवा देता है और अचानक हुए कार्य में कई बार गलतियां भी हो जाती हैं, क्योंकि जल्दबाजी में किया गया कार्य सही नहीं होता। सप्तम भाव का राहु वैसे तो अच्छा माना जाता है, किंतु वैवाहिक जीवन के लिए सही नहीं माना जाता। यह आपके जीवन साथी से आपका विवाद करवा सकता है। यह आपके कार्यों के लिए तो अच्छा है, क्योंकि यह आपके कर्म भाव का भी कर्म भाव है, यानी दशम भाव का भी दशम भाव है। यहाँ से राहु की दृष्टि लाभ भाव पर, लग्न पर और पराक्रम भाव पर रहेगी। आपकी जन्म कुंडली में यदि राहु अच्छी स्थिति में है तो यह राहु का गोचर आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, अन्यथा आपको इसके कुछ खराब फल भी प्राप्त हो सकते हैं। अच्छे राहु वाले जातकों को ससुराल पक्ष से, खासकर ससुर से लाभ मिलने के योग बनेंगे। अनमैरिड लोगों को अपने मित्रों से व पिता के भाइयों से लाभ होने के योग बनेंगे। लग्न पर राहु की दृष्टि आपको मानसिक दबाव भी दे सकती है। आपका कॉन्फिडेंस कुछ लो हो सकता है। आपके अंदर अधिक गुस्सा रह सकता है, किंतु जन्म कुंडली में अच्छे राहु वाले जातकों के अंदर साहस व जोश की कमी नहीं रहेगी। उनमें आत्मविश्वास भी अधिक रहेगा। इसलिए राहु का यह गोचर भी वृश्चिक लगन वालों को बहुत सूट करेगा। तो दोस्तों, ये था वृश्चिक लगन के जातकों के लिए वर्ष 2021 का हाल।
आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।